नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपको patanjali drishti eye drop के बारे में पूरी जानकारी मिलने वाली है, यानी डिटेल्स में इसका रिव्यू करेंगे। इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, इसे यूज कैसे करना है, क्या सच में ये प्रोडक्ट काम करता है या फिर नहीं, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, इसके अंदर ऐसे कौन से इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, कौन-कौन इसे यूज कर सकता है, इसका प्राइस क्या है और लास्ट में इसे यूज करने से पहले आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस कमाल की वीडियो को आप पूरा देखना, तभी आपको हर एक बात की जानकारी प्राप्त होगी। मैं वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए तो फिर शुरू करते हैं इसके प्राइस से। दोस्तों इसका प्राइस जो है वो बीस रुपए है, जो एक अफोर्डेबल प्राइस है और बीस रुपए में ये आपको दस एम एल के प्लास्टिक की पैकिंग में मिलता है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और इसे आप patanjali के किसी भी जनरल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हैं। और अगर बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स की, यानी इस drishti eye drop को किन चीजों से मिलाकर बनाया गया है, तो इसके अंदर सफेद प्याज का रस, अदरक का रस, नींबू का रस और हनी यानी शहद को मिलाकर इस drishti eye drop को बनाया गया है। यानी इसमें जो ये चार चीजें मिलाई गई हैं, प्याज, अदरक, नींबू और शहद, ये सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, जिस कारण आपको इसका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। लेकिन यहाँ मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि जिस दिन भी आप इसको ओपन करोगे यानी इसका ढक्कन खोलोगे तो आपको इसे एक महीने के अंदर ही इसको यूज करना होगा। एक महीने के बाद आपको इसे यूज नहीं करना है, जैसा कि इसमें लिखा भी गया है और आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। एक महीने से ज़्यादा हो जाने पर आपको इसे यूज़ नहीं करना है, नहीं तो आपको इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। दोस्तों इसके आपको आंखों के ऊपर क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे ये जानने से पहले सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आपको इसे यूज़ कैसे करना है। तो जैसा कि इसमें लिखा है कि इसकी आप एक से दो ड्रॉप यानी एक से दो बूंदें दिन में दो बार तक आप अपनी आंखों में डाल सकते हैं। यानी इसको आप एक बार दिन को और एक बार रात को कुछ इस प्रकार भी इसकी एक से दो बूंदें आंखों में डाल सकते हैं। जब आप इसको अपनी आंखों में डालोगे आपको जलन तो होगी, चुभन होगी, लेकिन आप यकीन मानिए कुछ सेकंड के बाद आपको अपनी आंखों में एक गजब की फ्रेशनेस सी दिखेगी जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। पहली बार के यूज के बाद से ही अपनी विजन में एक ब्राइटनेस फील होगा। और ये बात मैं आपको इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि मैंने इसको पर्सनली भी यूज करा हुआ है। अब यहाँ आपके मन में एक क्वेश्चन जरूर चल रहा होगा कि आपकी आंखें जो हैं वो बिल्कुल सही हैं, आंखों से संबंधित कोई समस्या नहीं है, तो भी आप इसे यूज कर सकते हैं या फिर नहीं।
तो मैं आपको बताना चाहूँगा, इसे आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी आंखों की अच्छे से देखभाल होगी, आपकी आंखें जो हैं वो स्वस्थ रहेंगी, आपकी आंखों की हेल्थ अच्छी रहेगी और आंखों की उम्र बढ़ेगी। तो फिर चलिए अब बात करते हैं कि इसके आपको क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे और क्या ये आपकी आंखों में लगे चश्मे को हटाने में फ़ायदेमंद साबित हो सकती है या फिर नहीं। सबसे पहले मैं उन लोगों के लिए कहना चाहूँगा कि जो लोग चश्मा पहनते हैं और वे जब चश्मा उतारते हैं, यानी चश्मा उतारने के बाद उनको आंखों में भारी भारी सा महसूस होता है और लंबे समय तक चश्मा उतारे रखने के बाद आंखों में दर्द भी होता है, तो वे लोग अगर drishti eye drop का नियमित यूज करते हैं तो इससे उनको जबरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। और इसके अलावा कई बार आंखों के अंदर तेज खुजली सी होती है, आंखें जो हैं वो लाल हो जाती हैं, या फिर किसी की आंखें जो हैं वो बहुत ज़्यादा ड्राई रहती हैं, सूखी रहती हैं, जिस कारण उनकी आंखों के अंदर खुजली या जलन जैसी समस्या देखने को मिलती है। तो वे अगर drishti eye drop का उपयोग करते हैं तो यह आंख के अंदर प्राकृतिक नमी को बनाए रखती है, जिससे आंख के ड्राई या सूखने जैसी समस्या पैदा नहीं होती और आपकी आंखें जो हैं वो स्वस्थ रहती हैं। दोस्तों, यहाँ मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि अगर आपका ज़्यादा सिस्टम वर्क रहता है, यानी लैपटॉप, कंप्यूटर या फिर मोबाइल में ज़्यादा काम रहता है, तो आपको इसका यूज़ करना चाहिए। इससे आपकी आंखों की अच्छे से केयर होगी, यानी देखभाल होगी और आपकी आंखें जो हैं वो स्वस्थ रहेंगी। ये आपकी आंखों की उम्र को बढ़ाएगी, जिससे आपकी आंखें लंबे समय तक स्वस्थ रहेंगी। इसके अलावा आंखों में इन्फेक्शन, आंखों में सूजन की समस्या या फिर आंखों की नज़र जो है वो कमज़ोर होती ही जा रही है, चाहे वो दूर की नज़र हो या फिर पास की, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसके नियमित उपयोग से आंखों की गिरती रोशनी को कम किया जा सकता है। ये दृष्टि यानी आंखों में सुधार करती है, जिससे ये आंखों को कमजोर होने से बचाने में मदद करती है और आंखों की देखने की शक्ति को बढ़ाती है। और अगर बात करें कि क्या ये आपका चश्मा हटाने में फ़ायदेमंद है या फिर नहीं, तो जब YouTube के माध्यम से ही मैंने लोगों के कमेंट देखे तो जो लोग इस drishti eye drop को यूज़ कर रहे हैं तो उनमें से कुछ का कहना है कि इससे उनका चश्मा उतरा है और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इससे उनका नंबर कम हुआ है। यानी ओवरऑल बात करूं इस drishti eye drop की, तो जो लोग इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं उनको इसके बढ़िया फ़ायदे देखने को मिले हैं। और यहाँ मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि इसका प्रयोग बच्चे ना करें। बच्चों के लिए कौन सी आई ड्रॉप सही रहेगी इसके बारे में डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। और अगर जिनके हाल ही में ही आंखों का ऑपरेशन हुआ है तो उनको भी इसका यूज़ नहीं करना है। तो दोस्तों, लास्ट में जाते जाते इतना ज़रूर कहना चाहूँगा आपसे कि ये drishti eye drop आपकी आंखों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इससे आपको आंखों के ऊपर काफ़ी बढ़िया फ़ायदे जो हैं वो देखने को मिलेंगे।
आप अपनी आंखों की जनरल केयर के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।